हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल इजी वे ऑफ लर्निंग में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे वर्कशीट नंबर 51 साइंस की heredity and evolution. Mendel experiment, law of dominance and law of segregation. Mendel के कुछ लॉ है जिसके ऊपर उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था। पहला लॉ है डोमिनेंस के ऊपर और दूसरा लॉ उसका लॉ ऑफ सेग्रीगेशन के ऊपर। Mendel used plant that were pure breeding of a trait and considered contrasting character. He crossed plant with contrasting character and studied the progeny of the first generation and the second generation and calculated ratio of the plant with contrasting character. Mendel ने जो पौधे यूज किए वो प्योर ब्रीडिंग वाले थे जो उनके ट्रेट्स दिखाते थे और उसके उन्होंने कंट्रास्टिंग जो कैरेक्टर्स थे उन्हें भी यूज किया। उन्होंने प्लांट का क्रॉस करवाया और कंट्रास्टिंग कैरेक्टर के साथ, और उनके जो फर्स्ट प्रोजेनी हुए और जो सेकेंड जनरेशन हुई उसके रेशियो को देख के उन्होंने कुछ अपनी थीसिस लिखी और उसके हिसाब से उन्होंने अपने लॉस बनाए। चलिए मेंडल का एक्सपेरिमेंट पहले पढ़ते हैं। Mendel with his careful experiment uncovered the secret of heredity और how parents pass characters of their offspring. Mendel का जो एक्सपेरिमेंट है वो इस चीज़ के ऊपर बेस करता है कि हेरिडिटी में कौन से सीक्रेट्स है और कैसे पेरेंट्स जो होते हैं अपने कैरेक्टरिस्टिक्स अपने ऑफस्प्रिंग यानी अपने बच्चों में ट्रांसफर करते हैं। Mendel noticed that the plants in his garden were not the blend of the parents. For example, a tall plant and a short plant had offspring that, uh, that were either tall or either short, but not medium in the height. Mendel ने नोटिस किया जो उनके जो गार्डन है उसमें उसके पेरेंट्स के जो गुण आ रहे हैं उन दोनों का मिक्सअप नहीं है। क्या होता है कि अगर कोई टॉल पौधा और किसी शॉर्ट पौधे के साथ जो उसके जो एक्सपेरिमेंट करवाया तो उसके जो ऑफस्प्रिंग आ रहे हैं वो या तो बड़े होते हैं या तो छोटे हो रहे हैं, बीच वाले मीडियम साइज के नहीं हो रहे। तो such observation led Mendel to research further. इस ऑब्जर्वेशन को देखकर मेंडल ने सोचा कि कुछ और चीजें भी है जो इसके अंदर ट्रांसफर हो रही है। He decided to experiment with a pea plant to find out the how characteristics are inherited. उन्होंने पी प्लांट को और भी ज़्यादा उसके साथ एक्सपेरिमेंट किया और, और आगे उन्होंने इनहेरिटेंस के चीज़ों को डिस्कवर करने की कोशिश की। Mendel experimented with almost thirty thousand pea plant over the next several years. उन्होंने अगले कुछ और सालों में उन्हें तीस हजार पौधों के साथ उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया। Based on his experiment, he formulated some law which are very important in studying about heredity and inheritance. अपने एक्सपेरिमेंट के हिसाब से उन्होंने कुछ लॉज बनाए। वो लॉज बहुत ही इंपॉर्टेंट थे जिन्होंने हेरिडिटी और इनहेरिटेंस को बताया। If we take example of plant that were cross-pollinated with through breeding for violet plants with the Violet flower with the plant true breeding for the white flowers. उन्होंने क्या लिया, एग्जाम्पल लिया, जैसे कि उन्होंने क्रॉस पॉलिनेशन कराए वॉयलेट फ्लावर वाला और व्हाइट फ्लावर के बीच में। The resulting hybrid in the F one generation had all violet flowers. फिर उनका जो हाइब्रिड आया फर्स्ट जनरेशन वाला, उसमें जो जितने भी पौधे थे उनके पास सबके पास वॉयलेट फ्लावर्स थे। आफ्टर सेल्फ पॉलिनेशन, फिर उस प्लांट का सेल्फ पॉलिनेशन के बाद क्या हुआ, जो एफ टू जनरेशन आई उसमें थ्री क्वार्टर प्लांट जो थे उनके पास वॉयलेट फ्लावर्स थे और सिर्फ वन क्वार्टर के पास व्हाइट फ्लावर थे, यानी कि रेशियो थ्री रेशियो वन के रेशियो में उनका आंसर आया। तो देखिए यही बताया हुआ है क्या है इसमें कि दो प्लांट है ट्रू ब्रीडिंग वाले, वॉयलेट फ्लावर वाला और व्हाइट फ्लावर वाला, उन दोनों के बीच में क्रॉस सेक्शन करवाया। अब इसके बाद क्या हुआ, जो उनके जो एफ वन जनरेशन आई वो कौन सी आई, सबके पास पर्पल कलर के फ्लावर्स थे। फिर उसका सेल्फ पॉलिनेशन कराया, उसके बाद क्या हुआ, एफ टू जनरेशन जो आई उसमें थ्री के पास, थ्री परसेंट के पास क्या थे, अगर हम माने तो थ्री रेशियो वन रेशियो के हिसाब से हमारा आंसर आया थ्री जो थे वो पर्पल फ्लावर वाले थे और वन, वन साइड वाला क्या था, एक व्हाइट फ्लावर वाला था, यानी थ्री रेशियो वन के हिसाब से हमारा आंसर आ रहा है। ठीक है, तब उस रेशियो से मेंडल ने क्या किया आगे, मेंडल का law of dominance. Mendel law of dominance state that in the heterozygote, heterozygote का मतलब होता है when a two chromosome in a homologous pair are different and one of dominant and one recessive. हमने पढ़ा था जो क्रोमोसोम्स होते हैं उनके अंदर होमोलोगस पेयर होते हैं। होमोलोगस पेयर का मतलब है एक हमारी माता से मिला हुआ पेयर है और एक हमारे पिता से मिला हुआ पेयर है। इन दोनों में से एक डोमिनेंट और एक रिसेसिव। जब एक डोमिनेंट और एक रिसेसिव होता है तब उसे हेटेरोजाइगोट कहते हैं। ठीक है, डोमिनेंट क्या होता है, जो अपने फीचर्स, जो अपने कैरेक्टर शो करेगा, और रिसेसिव जो अपने कैरेक्टर शो नहीं कर पाता। One trait character will conceal the presence of another trait for the same characteristic. एक कैरेक्टर दूसरे ट्रेट को एकदम छुपा देता है। Rather than both allele contributing to a phenotype, the dominant allele will be expressed ex-, exclusively. अगर बोथ एलील जो होगी एक जैसी होगी तो क्या होगा, डोमिनेंट जो है वो शो करेगा। The recessive allele will remain silent but will be transmitted to offspring by the same manner in which the dominant allele is transmitted. Recessive allele जो होती है वो भी वैसे ही रहती है पर वो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाती, लेकिन वो ऑफस्प्रिंग में खुद ही खुद ट्रांसमिट होते जाती है जैसे हमारा डोमिनेंट एलील ट्रांसफर हो रहा है। ठीक है, the recessive trait will only be expressed by the offspring when they have two copy of these allele. These offspring will bred true when they self crossed. जो हमारा रिसेसिव ट्रेट है, ट्रेट है, जब उसके जैसा ही रिसेसिव ट्रेट मिलेगा तब वो अपने फीचर्स जो है शो करेगा। जब तक डोमिनेंट रहेगा तब तक वो रिसेसिव को आगे नहीं दिखने देगा। जब डोमिनेंट डोमिनेंट अगर दो होंगे तो वो अपने फीचर्स शो करेंगे, लेकिन डोमिनेंट रिसेसिव होगा तो अपने फीचर्स शो नहीं कर पाएगा रिसेसिव। लेकिन जब रिसेसिव और रिसेसिव होगा तब वो अपने फीचर्स शो करेगा।
ठीक है? डोमिनेंट का मतलब क्या होता है? The trait which express itself during the first generation. Example के तौर पे round seed and the violet colour flowers. ऐसा ट्रेट जो खुद को फर्स्ट जनरेशन में शो करता है उसे हम डोमिनेंट ट्रेट कहते हैं। रिसेसिव ट्रेट क्या कहते हैं? The trait which is masked by the presence of dominant trait. Example है wrinkle seed and the white colour flower. Recessive trait वो होता है जो डोमिनेंट एलील के नीचे छुप जाता है। एग्जाम्पल पे wrinkle seed and the white colour flower. चलिए लॉ ऑफ सेग्रीगेशन पढ़ते हैं मोनोहाइब्रिड क्रॉस के ऊपर। Mendel observed that a trait which were absent in the F1 generation had repeated in the F2 generation. Mendel ने क्या देखा कि जो ट्रेट F1 generation में नहीं दिख रहे थे वो F2 generation में खुद को शो कर रहे हैं। This law explain that the pair of alleles segregate from each other during the gamete formation show the one allele will be present the each gamete. इस, आ, इस प्रोसेस से, इस लॉ से हम क्या देखते हैं कि जो पेयर्स है एलील के, जब वो सेग्रीगेट होते हैं एक दूसरे से गैमेट के फॉर्मेशन के टाइम पर, तो एक एलील एक गैमेट में प्रेजेंट होता है। इसका मतलब क्या है कि जब लॉ ऑफ सेग्रीगेशन हुआ तो आधे गुण इधर आए और आधे गुण दूसरे में गए। Mendel proposed this law after propose, observing the pea plant do with two different trait produce offspring that all express the dominant trait, but the following generation expo-, express the dominant and the recessive trait in the three one three ratio one genotype ratio. Mendel ने क्या कहा, जब सेग्रीगेशन होता है तब वो ये डिपेंड नहीं करता कि किसमें क्या जा रहा है, ठीक है, वो अल्टरनेट हिसाब से इसमें आधे और इसमें आधे जाते हैं, ठीक है। और फिर ये आगे जाने के बाद पहले जनरेशन में तो ये शो नहीं कर पाता, लेकिन सेकंड जनरेशन में ये अपने आप को शो कर पाया, यानी कि जो ट्रेट्स निकल कर आए वो अपने आप इसमें भी जा रहे हैं और उसमें भी जा रहे हैं, ठीक है। तो ये जीनोटाइप रेशियो के हिसाब से हमारा थ्री रेशियो वन आंसर हमारा निकल कर आता है। लॉ ऑफ डोमिनेंस कहता है कि लॉ ऑफ डोमिनेंस में दो एलील होती है, एक रिसेसिव होती है और एक डोमिनेंट होती है। जो खुद को शो करता है वो डोमिनेंट कहलाता है और जो छुपी रहती है वो रिसेसिव कहलाती है। लॉ ऑफ सेग्रीगेशन ये कहता है कि जब, अ, ट्रांसफर हो रही है चीजें, एलील जो होते हैं सेग्रीगेट हो रहा है एक दूसरे से, तो वो किसी भी गैमेट में जाके पहुँच जाता है, यानी हर गैमेट में एक एक एलील प्रेजेंट होता है, ठीक है। और वो अपने फीचर फर्स्ट जनरेशन में तो शो नहीं कर पाता, लेकिन सेकंड जनरेशन में वो शो कर पाता है। चलिए अब क्वेश्चन पढ़ते हैं, what are the dominant and recessive alleles. Dominant और रिसेसिव एलील कौन कौन से हैं? तो पहले इसका आंसर है dominant allele, the trait which express itself during the F one generation is the dominant allele. Recessive allele क्या है? The trait which is masked by the presence of dominant allele. Second question कहता है draw a sketch of the monohybrid cross showing the law of segregation. Law of segregation को शो करते हुए आपको एक, आ, इसका क्रॉस बनाना है। आंसर है इसका मोनोहाइब्रिड क्रॉस में क्या है, पर्पल फ्लावर व्हाइट फ्लावर का करवाया तो एफ वन जनरेशन में सारे पर्पल फ्लावर आए, एफ टू में पर्पल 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 और व्हाइट, यानी थ्री रेशियो वन के हिसाब से हमारा आंसर आया, ठीक है।
अब इसका थर्ड क्वेश्चन है डिफाइन हेट्रोजाइगस। हेट्रोजाइगस क्या होता है? तो हेट्रोजाइगस के बारे में हम बताते हैं। तो हेट्रोजाइगस है हमारा, heterozygous when the two chromosomes in the homologous pair are different, that is one is dominant other is recessive. Okay, heterozygous क्या होता है? दो क्रोमोसोम जो होमोलोगस पेयर में डिफरेंट होते हैं, एक डोमिनेंट होता है और एक रिसेसिव होता है। चलिए फोर्थ क्वेश्चन पढ़ते हैं। A trait may be inherited but may not be express, justify the statement with an example. एक ट्रेट जो होता है वो इनहेरिटेंट तो होता है लेकिन वो अपने आप को शो नहीं कर पाता, ऐसा क्यों होता है? तो इसका कारण क्या है? A trait may be inherited but may not be express, it happen when a trait is masked by the presence of other allele dominant, also called the law of dominance. मतलब कि ट्रेट जब एक को शो नहीं कर पाता, एक ट्रेट मतलब इनहेरिटेंट तो हो रहा है, एक से दूसरे में शो हो जा तो रहा है लेकिन वो खुद को शो नहीं कर पा रहा क्योंकि वो डोमिनेंट के, डोमिनेंट के नीचे वो क्या है, छुप गया है, डोमिनेंट ने उसे छुपा दिया है। ये लॉ ऑफ डोमिनेंस में भी होता है। यही लॉ ऑफ डोमिनेंस कहता है कि एक ट्रेट जब खुद को शो कर रहा है वो डोमिनेंट है और जो छुप गया है वो रिसेसिव है। तो ठीक है, इसे हम लॉ ऑफ डोमिनेंस के ऊपर भी हम एक्सप्रेस कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे white flowers in the garden pea. Garden pea में क्या था, जो व्हाइट फ्लावर्स थे वो सारे क्या थे, रिसेसिव थे, जो कि ट्रांसफर तो उनके एलील्स जो है ट्रांसफर तो हो रहे जनरेशन में, लेकिन वो शो तभी करेंगे जब रिसेसिव रिसेसिव पेयर मिलेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा, उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.